हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। मैं आपकी चुलबुली शेफ फिर से आ गई हूँ। शादी पार्टियों में लाल चटनी खाते हो, समोसे के साथ लाल चटनी खाते हो, वो भी ड्राई फ्रूट से डली हुई। समझ में नहीं आता है ना कि वो इतनी टेस्टी कैसे बनती है। आज मैं वही टिप्स ट्रिक के साथ आपके लिए लेकर आई हूँ लाल चटनी। किसी के साथ भी खाइए आप, फास्ट फूड के साथ, टेस्ट ना बढ़ा दे तो आके मुझे कहना। तो फिर देर किस बात की, चलिए ये टेस्टी हम्म, मुंह में पानी आने वाली लाल चटनी बनाना शुरू कर लेते हैं।
शादी पार्टियों वाली, ड्राई फ्रूट्स वाली, फ्रूट्स वाली लाल चटनी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने अमचूर लिया है। पीसा हुआ अमचूर भी आता है और ऐसे ऐसे सूखा हुआ भी आता है। पीसा हुआ आपको अमचूर नहीं लेना है, ऐसे सूखा हुआ अमचूर लेना है जिसे अपन आधे घंटे के लिए पानी में भिगो देंगे। ये अमचूर आप घर पे भी बना सकते हो। कच्चा आम आता है ना, उसके अंदर का जो गुद्दा होता है उसे काट कर आप धूप में सुखा लीजिएगा, तो आपका ये सूखा हुआ अमचूर बनकर तैयार हो जाएगा। भिगो लेने के बाद मैंने साफ पानी में डालकर इन्हें बॉईल करने के लिए चढ़ा दिया है और इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग सिंपल नमक डालेंगे। इमली वाली चटनी बनाने के लिए इसकी जगह आप इमली भी ले सकते हो, तो वो इमली वाली चटनी हो जाएगी। चटनी में थोड़ा सा तीखापन बोले उसके लिए दस इसमें काली मिर्च ऐड करेंगे। कम क्वांटिटी में ही ऐड करना है, बहुत ज़्यादा काली मिर्च ऐड मत कीजिएगा। हाजमोला जैसी चटनी बनाना चाहते हो, जैसे फास्ट फूड खाए आसानी से पच जाए, वो फास्ट फूड खाया हुआ हाजमोला जैसा टेस्ट आए, तो अदरक थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में ग्रेट कीजिएगा, वरना थोड़ी सी क्वांटिटी में ही अदरक डालेंगे। नाम मात्र का इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है मैंने, वो मैं दिखा नहीं पाई, वीडियो शूट नहीं हो पाया है, आप ऐड कर लीजिएगा। और जब तक ये मैश ना होने लग जाए तब तक इन्हें पकाएंगे। ज़्यादा पानी ऐड मत कीजिएगा, उतना ही पानी डालेंगे कि ये जो अमचूर है सूखा हुआ वो डूब जाए। ये उबल चुका है, इसे ठंडा करके मिक्सी के जार में पीस लेंगे। बिल्कुल बारीक पीसोगे तो छानने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। थोड़ी सी गुठलियाँ लम्स रही तो छानिएगा ज़रूर इस चटनी को। अब शक्कर का क्या मेजरमेंट रहता है, जितना अपन ने अमचूर लिया है उसके डेढ़ गुना अपन ऐड करेंगे शक्कर, क्योंकि अमचूर में खटास भी होती है, थोड़ी सी चटनी मीठी रहेगी तो ज़्यादा टेस्टी लगेगी।
दुकान वाले इसमें गुड़ भी ऐड करते हैं, थोड़ी सी बचत हो जाती है क्योंकि थोड़ी सी कम क्वांटिटी में गुड़ डालना पड़ता है, गुड़ में मिठास ज़्यादा होती है तो बचत हो जाती है दुकान वाले की। लेकिन मुझे गुड़ वाली इतनी टेस्टी ना लगकर शक्कर डली हुई ज़्यादा टेस्टी लगती है। थोड़ा सा इसमें फूड कलर डालेंगे, रेड फूड कलर। अगर आपके रेड फूड कलर में चमक ना हो तो थोड़ा सा येलो फूड कलर भी ऐड कीजिएगा। ये खाने वाला फूड कलर है, कहीं आप सोचो जो पेंटिंग करते हैं वो वाला कलर ऐड कर दो, वो कलर ऐड मत कीजिएगा। और कलर ऐड कर लेने के बाद इसका कलर देखिए, हम्म हम्म मुंह में ही पानी आ गया ना। अब आप इसमें किशमिश, काजू, बादाम ग्रेट करके ऐड कर सकते हो, छुआरे हो सूखे हुए वो ऐड कर सकते हो, या फ्रेश खजूर हो वो ऐड कर सकते हो, अंजीर ऐड कर सकते हो। बस पिस्ता ऐड मत कीजिएगा। और फिर से थोड़ा सा सिंपल नमक, काला नमक ऐड करेंगे। काला नमक ऐड करना मत भूलिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है काले नमक से। एक जान डाल देता है काला नमक किसी भी चटनी में, चाहे आप हरी चटनी बनाओ या ऐसे लाल चटनी बनाओ। मीठी चटनी में एक और फ़ायदा है, ड्राई फ्रूट्स भी आप कोई से ऐड कर सकते हो और फ्रूट भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। अगर ड्राई फ्रूट्स फ्रूट ऐड नहीं करना चाहो तो सिंपल भी इसे रख सकते हो, लेकिन ये सब चीज़ें ऐड करते हैं तो ज़्यादा टेस्टी बनती है, ज़्यादा रॉयल टच लगता है, दिखने में ज़्यादा सुंदर लगती है और खाने में भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तीन चम्मच मैंने यहाँ पर कोकोनट पाउडर ऐड किया है, उसको अच्छे से मिला लीजिएगा। फ्लेवर वाली खुशबू वाली चीज़ें आपको ऐड नहीं करना है, जैसे इलायची हुई, केसर हुई, गुलाब की पत्तियाँ हुई, वो ये चीज़ें इसमें ऐड मत कीजिएगा। फ्रूट्स में आप पपीता ले सकते हो, केला ले सकते हो, ऑरेंज ले सकते हो, एप्पल ले सकते हो। जो सारे फ्रूट रायते में अपन डालते हैं ना चीज़ें, वो सारी इस चटनी में भी ऐड कर सकते हो। लेकिन फ्रूट डालते हैं वो ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगी चटनी। ड्राई फ्रूट्स वाली आप महीने भर तक भी चला सकते हो। इसलिए देखिए मैं हाफ चटनी पहले ही दूसरे बर्तन में डाल ली हूँ। हाफ चटनी में ही ये फ्रूट ऐड करूँगी क्योंकि इतनी ही अभी मेरे घर वाले खाएंगे और थोड़ी सी मैं पैक करके भेजूँगी क्योंकि मेरी ये चटनी समोसे ये मेरे अभी ऑर्डर पे आए हुए हैं।
आप भी मुझे ऑर्डर दे सकते हो, उसका वीडियो भी मैं आपको बना कर दूंगी। और देखिए कितनी स्वच्छता से हम बनाते हैं सारी चीज़ें और ओरिजिनल चीज़ें इसमें डालते हैं, कोई मिलावट नहीं करते हैं। हम्म, हम्म। देखकर ही मुंह में पानी आ गया ना। आप भी इस तरीके से बनाएंगे तो मैं गारंटी लेती हूँ आपका सामान बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा और टेस्टी शादी पार्टियों जैसी चटनी बनकर तैयार होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो पता है क्या करना है, वीडियो को लाइक है और एक इम्पोर्टेंट चीज़ मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना। और मन में कोई डाउट रह गया हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपका डाउट ज़रूर क्लियर करूँगी।